Hello and welcome permutation combination के mcq का सेकंड पार्ट लेट्स स्टार्ट पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपके सामने the total number of proper divisor of three eight eight zero eight आपको बताना है कि total number of proper divisor of three double eight zero eight क्या होंगे ओके दोस्तों, हम पहले समझ लें कि डिवीज़र प्रॉपर डिवीज़र क्या होते हैं। जैसे एट के डिवीज़र बताओ क्या क्या होंगे? वन टू फोर और एट ओके ये इसके डिवीज़र हैं, लेकिन वन और एट आपके कैसे डिवीज़र हैं? इम्प्रॉपर डिवीज़र है ओके वन और एट आपके कैसे हैं? इम्प्रॉपर डिवीज़र हैं, जबकि टू और फोर आपके कैसे होते हैं? प्रॉपर डिवीज़र होते हैं। यानी आपने वन को नहीं लेना है और एट को नहीं लेना है, ठीक है ना? तो इसी तरीके से इसके प्रॉपर डिवीज़र क्या होंगे? वन और three double eight zero eight को छोड़ के जितने भी आपके क्या होंगे? डिवीज़र होंगे, वो आपके क्या होंगे? प्रॉपर डिवीज़र होंगे, ओके? तो सबसे पहले वे काम करते हैं, इसके हम फैक्टर करते हैं तो फैक्टर करके ज़रा देखिए, three double eight zero eight लिखो और इसके फैक्टर करो। पहले टू से डिवाइड होगा, one nine four zero four, इसके बाद होता है टू टू नाइन जा होता है एटीन, टू सेवन जा, फिर फोर पे जाएगा, फिर टू फोर जा एट, टू एट जा sixteen, four eight five one, two से फिर से ये टू से डिवाइड होगा, नहीं थ्री से डिवाइड होगा। देखिए इन सबका सम आपका क्या होता है, थ्री से डिवाइड होता है, ठीक है ना। तो ये थ्री से डिवाइड होगा तो जाएगा थ्री वन जा हो गया थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन और फिर कितना जाएगा सेवनटीन, ठीक है ना। अगेन ये थ्री से डिवाइड होगा क्योंकि इनका जो सम है वन सिक्स वन सेवन ये थ्री से डिवाइड होता है, तो थ्री फाइव जा हो गया फिफ्टीन एंड उसके बाद थ्री थ्री जा फिर हो जाएगा फाइव थ्री नाइन, ओके। अब ये देखिए ये थ्री से डिवाइड नहीं होता है लेकिन ये सेवन से डिवाइड होगा, ठीक है। तो अब इसके बाद इसको सेवन से डिवाइड करिए तो आपका हो जाएगा सेवन सेवन जा होता है आपका फोर्टी नाइन और सेवन सेवन जा होता है फिर से फोर्टी नाइन, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, फिर सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और फिर इसके बाद ये फिर से सेवन से डिवाइड हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन और ये आ गया इलेवन, ओके। तो अब हम इसको प्रॉपर फॉर्म में अगर लिखें तो ये हो जाएगा भाई टू की पावर थ्री, क्योंकि इसके बाद हो जाएगा भाई थ्री की पावर टू, सेवन की पावर टू और इलेवन की पावर वन। तो फ्रेंड्स आप इसमें देख सकते हैं कि भाई three double eight zero eight हैं, इसके जो फैक्टर्स हैं हम इसको इस टाइप की फॉर्म में लिख सकते हैं, यानी इसके जो डिवीज़र है हम यहाँ पर प्राइम फैक्टर की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर डिवीज़र की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो ऐसे three double eight zero eight के कितने डिवीज़र आपके बन सकते हैं, तो ये क्वेश्चन उसी तरीके का है कि आपके पी आइटम एक तरीके के हैं, क्यू आइटम एक तरीके के हैं, आर आइटम एक तरीके के, एस आइटम एक तरफ़ के हैं, तो उनको number of way of choosing one और मोर आइटम, उनको सिलेक्शन के वे कितने हो सकते हैं। ओके, तो ये क्वेश्चन उसी तरीके का है, ठीक। तो इसका अगर आपको फॉर्मूला पता हो तो इसका फॉर्मूला जैसे आप इसमें देख सकते हैं, पी आइटम एक तरीके के, क्यू आइटम एक तरीके के, आर आइटम एक तरीके के और एस आइटम एक तरीके के हैं। ओके, तो इसका जो फॉर्मूला था वो अगर आप मेरी पिछले वीडियो में देखें, मैंने इसको बताया है, तो इसका फॉर्मूला होता है P plus one into Q plus one into R plus one और ये हो जाएगा एस प्लस वन। माइनस क्या कर देंगे, वन करेंगे, क्योंकि इसमें हमने वन को इंक्लूड नहीं करना है। ओके, तो ये हो जाएगा भाई पी क्यू आर और ये है आपका एस। ओके, तो three plus one, two plus one, two plus one, one plus one, minus हो जाएगा वन। ओके, तो four three three two one, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स टू जा होता है सेवेंटी टू माइनस वन, यानी कितना हो गया सेवेंटी वन। ओके, तो सेवेंटी वन इसके आप, आपके आए हैं डिवीज़र, लेकिन ये बात कर रहा है प्रॉपर डिवीज़र की, तो इसमें लेकिन एक divisor three double eight zero eight भी होगा। ओके, तो आपने क्या करना पड़ेगा, उसको भी माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें वन को इंक्लूड हमने नहीं किया है, तो three double eight zero eight को आपका क्या कर देंगे, इससे माइनस कर देंगे। तो सेवेंटी वन आपके डिवीज़र हैं, लेकिन आपसे बात हो रही है प्रॉपर डिवीज़र की, वन को हमने ऑलरेडी माइनस कर दिया है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, सेवेंटी वन में से आप क्या करेंगे, वन को माइनस कर देंगे, तो आपका प्रॉपर आंसर आ जाएगा। ओके, तो आप क्या करना है, इसके जो सारे फैक्टर्स हैं 71 में से आप क्या कर देंगे, वन माइनस कर देंगे, तो 70 इसके क्या होंगे, प्रॉपर डिवीज़र होंगे। तो आपको समझ में आना चाहिए कि वन और उस नंबर को छोड़ के जितने भी डिवीज़र होते हैं उस नंबर के, वो क्या कहलाते हैं, प्रॉपर डिवीज़र कहलाते हैं। तो ये क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है और आगे आने वाले एग्जाम के नज़रिए से भी बहुत महत्वपूर्ण है। इस टाइप के क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस करिएगा, ये आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होंगे आने वाले एग्जाम में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है the number of ordered triplet of positive integer which are the solution of equation x plus y plus z बराबर हंड्रेड। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, आपने बताना है कि हंड्रेड के अगर आप ऑर्डर ट्रिपलेट बनाएं या पॉजिटिव इंटीजर के, तो उसमें कितने आपके ऐसे ट्रिपलेट बनेंगे जिनका सम आपका क्या होगा, हंड्रेड होगा। सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपके पास हंड्रेड आइडेंटिकल आइटम्स हैं, उसको आपने तीन लोगों में यानी एक्स वाई जेड में डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो उसके कितने वे होंगे। ओके, तो इस क्वेश्चन को आप मेरे पिछले वीडियो में भी मैंने इस टाइप के क्वेश्चनों को सॉल्व किया तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान देने वाली है कि आपने हंड्रेड अगर सपोज़ करो आपके पास आइडेंटिकल आइटम है तो आपने उसको क्या करना है एक्स वाई जेड के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है ना? यहाँ पर लेकिन ये क्वेश्चन ये थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पर आपसे कह रहा है कि पॉजिटिव इंटीजर्स पॉजिटिव इंटीजर को आपने लेना है। तो सपोज़ करो आपके पास अगर एन आइडेंटिकल आइटम्स हैं और आपने उसको आर लोगों के बीच में जब डिस्ट्रीब्यूट करना होता है तो उसका फॉर्मूला होता है N plus R minus one C R minus one. लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि जो ये आर जो आपके ऑब्जेक्ट्स हैं, ये आपके ज़ीरो वैल्यू को भी ले सकते हैं। सपोज़ करो हमारे पास फाइव मैंगो है और आपको तीन लोगों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करना है तो ऐसा भी हो सकता है कि भाई एक आदमी पाँच के पाँच मैंगो ले ले और दो बाकी जो दो लोग हैं वो क्या ले, ज़ीरो मैंगो ले ले, या एक ज़ीरो ले ले, है ना, और दो आपके कुछ एक तीन ले ले, एक दो ले ले, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर है कि भाई एक्स मिनिमम एक वैल्यू तो लेगा ही लेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो जो फॉर्मूला है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, ठीक है ना। यहाँ पर आपको कह रहा है कि x की जो वैल्यू है वो मिनिमम वन तो होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है भाई पॉजिटिव इंटीग्रल कहाँ से स्टार्ट होते हैं, वन से स्टार्ट होते हैं, ठीक है ना। तो इस केस में जो हमारा फॉर्मूला है वो थोड़ा सा डिफरेंट होगा, ओके। यहाँ पर आपको पाँच मैंगो को तीन लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना है, लेकिन एटलीस्ट वन होना चाहिए। तो इसका फॉर्मूला है N minus one C R minus one. ये चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि x can take minimum value one, okay. तो यहाँ पर थोड़ा सा ये क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट है, ये ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो कि हम करते हैं। अगर सपोज करो ऐसा होता कि भाई x plus y plus z को कोई आ, कोई भी आपका नॉन नेगेटिव अगर अब सॉल्यूशन की बात आती, नॉन नेगेटिव ट्रिपलेट्स की बात आती, तो ये फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते थे n plus R minus one C R minus one. लेकिन यहाँ पर पॉजिटिव की बात की है तो ये फॉर्मूला लगेगा n minus one C R minus one. तो इस तरीके से क्या हो जाएगा भाई, hundred minus one C three minus one, यानी आपका कितना हो जाएगा ये ninety nine C two. Okay, अब इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा one upon two ninety nine into ninety eight. अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए, ये हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन। तो forty nine into ninety nine अगर आप सॉल्व करेंगे तो इसको आप मल्टीप्लाई करिए, ये हो जाएगा फोर फोर्टी वन, और फिर इसके बाद फोर फोर्टी वन को ऐड करिए तो वन फाइव एट फोर, तो ये हो जाएगा फोर एट फाइव वन। तो four eight five one is a right answer. Next question, next question है दोस्तों कि भैया there are ten points in which of which seven are collinear. आपको बताना है कि नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइन कितनी बनेगी, ठीक है ना। तो आपके पास स्पेस में दस पॉइंट्स हैं जिसमें से सात आपके कोलिनियर हैं। आपको बताना है कि कितनी स्ट्रेट लाइन फॉर्म्ड हो सकती है। इस टाइप के क्वेश्चन मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में भी बताए हैं। तो सपोज करो आपके पास ये टेन पॉइंट्स हैं, इनमें से सात आपके क्या हैं, कोलिनियर हैं, ये सात यानी आपकी एक लाइन में। तो आप बताइए भाई स्ट्रेट लाइन बनाने के लिए मिनिमम कितने पॉइंट चाहिए होते हैं, दो।
ओके, दो पॉइंट आपको चाहिए होते हैं। तो टोटल नंबर ऑफ लाइन कितनी बन जाएगी भाई, टेन पॉइंट, टेन पॉइंट्स है टेन सी टू। ओके, क्योंकि ये सात पॉइंट्स आपके कोलिनियर है तो टेन सी टू में से आप क्या कर देंगे, minus seven C two. Okay, लेकिन सेवन सी टू में एक लाइन तो आपकी बनेगी ना, सेवन सी टू में से तो हमने सारी लाइन माइनस कर दी, तो इसमें आपका क्या होना चाहिए, ten C two minus seven C two, क्योंकि इसमें एक लाइन बन रही है तो इसमें हम क्या कर देंगे, प्लस वन। ओके, तो I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा कि स्पेस में आपके टेन पॉइंट्स हैं, टेन पॉइंट्स में आपकी कितनी लाइंस बनेंगी, टेन सी टू, लेकिन उसमें से सेवन पॉइंट्स आपके कोलिनियर हैं तो उसमें से आप क्या कर देंगे, सेवन सी टू माइनस कर देंगे। सेवन सी टू का मतलब है आपने सात के सात पॉइंटों से बनने वाली सारी लाइनों को माइनस कर दिया, लेकिन फिर भी उसमें क्या हो रही है, एक लाइन तो बन रही है ना, तो आप उस एक लाइन को क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। ओके, तो ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा ten C two minus seven C two plus one. Okay, तो I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर ये ट्रायंगल वाला क्वेश्चन होता तो ये हो जाता ten C three minus seven C three, बहुत ईजी, लेकिन क्योंकि ये लाइन का क्वेश्चन है तो आपको इस तरह से इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ये हो जाएगा seven into six by two, इसको सॉल्व कर लीजिए, टू फाइव ज़ा होता है टेन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, माइनस सेवन थ्री जा हो गया twenty one plus one, so forty six minus forty one, five, sorry forty six minus ये तो ये हो जाएगा आपका twenty five. Okay, next question है दोस्तों, the total number of ways in which eleven identical apple can be distributed among six children. तो देखिए पिछले क्वेश्चन की तरह पे आ गया, हमारे पास एन आइडेंटिकल आइटम है और हमारे पास आर लोग हैं, तो उनको उनके बीच में डिस्ट्रीब्यूट करने के कितने तरीके होते हैं, N plus R minus one C R minus one, जो कि मैंने मैंने आपको बताया था। अब इसमें ये कंडीशन भी हो सकती है भाई छः बच्चे हैं तो हो सकता है कि एक बच्चे को ग्यारह के ग्यारह एप्पल मिल जाए, बाकी पाँच को जीरो मिले, तो इसमें जीरो वाली कंडीशन भी है, इसलिए यहाँ पर एटलीस्ट वन का कोई केस नहीं बनता है। तो N plus R minus one C R minus one, यानी हो सकता है कि एक कुछ चिल्ड्रन ऐसे हैं कि जो बिना एप्पल के भी रह जाएँ, तो ऐसे केस भी इसमें बनेंगे। तो ये आपका क्या है, N plus R minus one C R minus one, इस फॉर्मूले में अगर आप रखेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर से देखें तो ये हो जाएगा, अगर हम इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा N eleven plus six minus one C six minus one, तो ये हो जाएगा भाई sixteen C five. Okay, so sixteen C five is a right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों जो कि ग्रुपिंग पर डिपेंड है। The number of ways in which in which a pack of 52 cards be divided equally among four player in order is. Okay, ये दोस्तों क्वेश्चन है ग्रुपिंग का जिसको हमने अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। देखिए आप देख सकते हैं बावन कार्ड हैं, आपको चार लोगों में बांटने हैं, इसका मतलब हर बंदे को कितने कार्ड मिलेंगे, तेरह कार्ड मिलेंगे। ओके, तो यानी आपने बावन को चार में बांटना है तो हर चार आपके ग्रुप हैं, चार ग्रुप में आपके हर बंदे को तेरह कार्ड मिलेंगे, ठीक है ना। तो इसका जो फॉर्मूला होता था वो याद होगा अगर आपने मेरी वीडियो देखी थी, M N factorial N factorial की power M upon M factorial. ध्यान रहे ये जो फॉर्मूला है ये था डिवाइड का, जब आपने खाली डिवाइड करना होता था, लेकिन अगर आप इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है तो आपको इसको एम फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई कर देना पड़ेगा। तो जब आप इसको एन फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फॉर्मूला रह जाएगा M N factorial divided by N factorial की पावर एम ओनली। ध्यान रहे ये फॉर्मूला है डिस्ट्रीब्यूशन का। ओके, तो अब ये जो केस है इस केस में आपका डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला अप्लाई होगा, क्योंकि आपने क्या करना है, बावन कार्ड को चार लोगों के बीच में डिवाइड करना है, यानी एक तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना है, यानी उसको बांटना है। ओके, तो फॉर्मूला हो जाएगा 52 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय, अब आपको पता है कि भाई एन, एन कितना है 13, तो 13 फैक्टोरियल की पावर आपके चार ग्रुप है इंटू फोर फैक्टोरियल, और ऊपर से भी क्या आ जाएगा, क्योंकि अब आप खाली डिवाइड नहीं कर रहे हैं, आप डिस्ट्रीब्यूट भी कर रहे हैं, तो आपका ये जो फॉर्मूला है किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर फैक्टोरियल से। तो फोर फैक्टोरियल से फोर फैक्टोरियल कट गया तो कितना हो गया, 52 factorial divided by 13 factorial की power four, which is a right answer. Next question है दोस्तों, the number of ways in which 52 cards can be divided into four set, three of them having 17 cards each and fourth one having just one card. Okay, थोड़ा सा डिफरेंट काइंड ऑफ क्वेश्चन है कि आपने 52 जो कार्ड्स हैं उनको आपने चार सेट्स में इस तरह से डिवाइड करना है कि तीन के पास आपके 17 कार्ड हो, ओके, तीन के पास आपके 17 कार्ड हो और एक पर एक ही कार्ड हो, यानी फोर्थ वन पे जस्ट वन कार्ड हो। तो इस क्वेश्चन को आप किस तरीके से करेंगे, इस क्वेश्चन की आपकी हम दो प्रोसेस में यानी दो पार्ट में क्वेश्चन होगा। किस तरीके से होगा, आपके पास आप मान सकते हैं कि दो ग्रुप हैं, ठीक है ना। आप सबसे पहले क्या करेंगे, 52 कार्ड्स को दो ग्रुप में डिवाइड करेंगे। एक होगा आपका 17 70 70, यानी एक 51 का ग्रुप होगा और एक आपका वन कार्ड का ग्रुप होगा, ठीक है ना। तो उसको हम ये मान लेते हैं एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है, तो इसको आपको 52 कार्ड्स को एक तरीके से पहले दो ग्रुप में डिवाइड करना पड़ेगा। एक ग्रुप होगा 51 कार्ड्स का और एक आपका ग्रुप होगा एक कार्ड का, ठीक है ना। तो इसके वे कितने होंगे, अगर आप देखें तो इसके जो वे होंगे 52 सी वन, ओके। आपने क्या करना है, इसको 52 कार्ड्स को आपने पहले 51 कार्ड में डिवाइड करना है, तो मतलब दो ग्रुप में डिवाइड करना है, तो 52 सी वन या 52 सी फिफ्टी वन, बात एक ही पड़ी। पहले आप इसको डिवाइड करो तो हो जाएगा भाई 52 factorial divided by 1 factorial into 51 factorial, okay. पहले तो आपने ये कर दिया। अब आप इसके बाद जो 51 कार्ड जो बचे इसको आपने क्या करना है, जब पुराने क्वेश्चन की तरह पे हो गया, अब आपने इसको 17 17 17 के तीन ग्रुप्स में आपने इसको डिवाइड करना है। तो आप इसको किस तरह से डिवाइड करेंगे आपको आता है, ये हो जाएगा 51 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 17 फैक्टोरियल की पावर 3 इंटू ये हो जाएगा 3 फैक्टोरियल, ओके। तो दो चरणों में क्वेश्चन हुआ, सब तो पहले ये हो जाएगा 52 factorial divided by 1 factorial into 51 factorial into 51 factorial divided by, इसको सॉरी 51 लिख लेते हैं, 17 फैक्टोरियल की पावर 3 इंटू 3 फैक्टोरियल, ठीक है ना। तो 51 फैक्टोरियल से 51 फैक्टोरियल कट गया तो हो जाएगा भाई 51 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय 17 फैक्टोरियल की power 3 into 3 factorial, okay. तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, तो यही इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are three copies each of four different books, the number of ways in which they can be arranged in a shelf is, okay. ये क्वेश्चन भी वैसा ही है थोड़ा सा, अब फिर क्योंकि यहाँ पर अरेंजमेंट की बात आ रही तो यहाँ पर फिर से क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है ना। तो आपके पास 4 डिफरेंट बुक है, 3 कॉपीज है, इसका मतलब आपके पास 4 ग्रुप हैं तीन तीन कॉपी के, ठीक है ना। तो यहाँ पर एम है आपका 4 और एन है आपका 3, तो टोटल आपका कितने हो गए भाई, 12। तो 12 फैक्टोरियल डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा आपके, यहाँ पर कितने आइडेंटिकल आइटम है आप देख सकते हैं, तीन तीन का ग्रुप है, तो 3 फैक्टोरियल की पावर कितना हो जाएगा, 4 इंटू 4 फैक्टोरियल। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि यहाँ पर आपने इसको क्या करना है, अरेंज करना है, तो इंटू 4 फैक्टोरियल भी हो जाएगा, तो 4 फैक्टोरियल से 4 फैक्टोरियल कटा, ये हो जाएगा 12 factorial divided by 3 factorial की power 4, which is a right answer. तो ऑप्शन बी आपका क्या है, राइट है। दोस्तों बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, the number of ways in which 12 balls can be divided between two friends, one receive 8 and other 4 is, okay. बड़ा इजी सा क्वेश्चन है कि आपके पास 12 बॉल हैं, आपने उसको दो लोगों के बीच में डिवाइड करना है, एक को 8 मिले एक को 4 मिले, ये तो उससे भी पहले वाले से भी इजी क्वेश्चन है। तो आपके पास टोटल बॉल्स कितनी है, अगर एक के पास 8 है और एक के पास 4 है तो टोटल बॉल कितनी है आपकी, 12 बॉल्स हैं, ओके।
और आपने इसको एक तरीके से इसमें डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो क्या हो जाएगा, 12 factorial divided by 8 factorial into 4 factorial. लेकिन यहाँ पर खाली आपको डिवाइड नहीं करना है, दो लोगों को डिस्ट्रीब्यूट भी करना है, तो इंटू कितना हो जाएगा अपना, आपका कितना होना चाहिए, 2 factorial. Okay, so 12 factorial into 2 factorial divided by 8 factorial into 4 factorial is a right answer. Next question है, 7 women and 7 men are to sit around a circular table such that there is a man on either side of every woman. The number of sitting arrangement is. तो ये क्वेश्चन देखिए सर्कुलर परमुटेशन का क्वेश्चन है। एक आपका एक सर्किल है, सर्किल में 7 वुमेन एंड 7 मैन को इस तरीके से बैठाना है कि वुमन के अगल बगल आपके क्या हो, मैन हो, यानी एक तरीके से वुमन को किसमें बैठाना है, ऑल्टरनेट पे बैठाना है। तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, हम एक काम करते हैं, मैन को शो कर देते हैं। ये आपके टोटल मैन है, ठीक है ना, ये आपके मैन हैं जो कि आपके सर्किल में बैठे हुए हैं। ओके, अब, अब आप देख सकते हैं इन सभी मैन के बीच में आपकी कौन बैठेंगी, वुमन बैठेंगी। तो अब आप देखिए, क्योंकि आपके 7 मैन हैं जो कि सर्कल में बैठे हुए हैं और इनके मिडल में जहाँ पर मैं क्रॉस कर रहा हूँ यहाँ पर आपकी क्या बैठेंगी, वुमन बैठेंगी, ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं कि भाई इनके बीच में कितनी प्लेसेस बची, 7 प्लेसेस हैं, ठीक है ना। और 7 प्लेसेस पे कौन बैठे हुए हैं, मैन बैठे हुए हैं। क्योंकि ये सर्कुलर में बैठे हुए हैं तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसके एक्चुअली वे कितने हो जाएंगे, क्योंकि ये सर्कल में बैठे हुए हैं तो आपके 7 प्लेस में आपके मैन बैठे हुए हैं, तो इनको अरेंज करने के वे कितने होने चाहिए आपके एन, आपको पता है कि भाई एन लोगों को सर्कल में पर अरेंज करने के कितने वे होते हैं, कितने वे होते हैं बताइए, एन माइनस वन फैक्टोरियल, यानी आपका कितना हो जाएगा 6 फैक्टोरियल। ओके, अब 6 फैक्टोरियल में आपने इसको अरेंज कर दिया और बाकी की प्लेसेस 7 प्लेसेस किसके लिए बची, वुमन के लिए बची, तो इसको अरेंज करने के वे कितने होने चाहिए, सेवन पी सेवन। ओके, आप इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे कि आपके ये जो लोग हैं वो सर्कल में बैठे हुए हैं, सर्कल में बैठे हुए हैं, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, जो मैन है, जो 7 मैन है उनको अरेंज करने के वे कितने हो जाएंगे बताओ, 6 फैक्टोरियल हो जाएंगे, और बाकी की जो प्लेसेस बची कितनी बची, 7, तो 7 के लिए कितनी वुमन है, 7 वुमन है, तो इनको अरेंज करने के वे कितने हो जाएंगे, सेवन पी सेवन। अब आप ध्यान में रखें कि सर्कुलर परम्यूटेशन एक ही जगह पे अप्लाई होता है, ये नहीं कि आप इसको बार-बार लगाएं। आप ये मानेंगे कि भाई जो आदमी लोग हैं वो सर्कुलर में बैठे हुए हैं, तो अगर वो 7 लोग हैं तो उसको अरेंज करने के वे कितने होते हैं, 6 फैक्टोरियल होते हैं, और उनके बीच में जो प्लेसेस खाली होंगी वो वुमन के लिए होंगी, तो वो वुमन के लिए जो प्लेसेस हैं वो कितनी है, 7, और there are 7 women available, तो इसका आंसर हो जाएगा 7 फैक्टोरियल इंटू 6 फैक्टोरियल। ओके, Next question, 10 different letters of an alphabet are given, words with 5 letter are formed from these given letter, then the number of words which have at least one letter repeated is. Okay, आपको 10 डिफरेंट लेटर दे रखे हैं और आपको 5 लेटर का आपने वर्ड बनाना है, ठीक है ना। और आपको एक कंडीशन दे रखी कि which have at least one letter repeated. तो देखिए इसमें फेमस बॉक्स मेथड का हम उपयोग कर लेंगे। आपके पास 10 लेटर की चॉइस है हर बॉक्स पे आपके पास, क्योंकि हम देखेंगे कि भाई टोटल नंबर ऑफ वे कितने हो सकते हैं, तो हर बॉक्स में 10 लेटर की चॉइस है। तो इससे बताइए इसके टोटल कितने वे हो जाएंगे। आपने पिछली वीडियो में भी इसको देखा होगा, तो आप इसको देख सकते हैं कि हर लेट हर बॉक्स पे आपके पास 10 की चॉइस रहेगी। तो एक्चुअली कितने वे हो जाएंगे, 10 into ten into ten into ten. Okay, तो टोटल वे आपके कितने हो गए, 10 की पावर 5। ओके, अब हम देखेंगे ये तो केस हो गए भाई सारे, आपके पास 10 लेटर्स हैं तो उससे आपके 5 लेटर वाले कितने नंबर या हम कह सकते हैं या वर्ड्स बन सकते हैं, उसको हमने देख लिया भाई 10 की power 5 when the repetition is allowed. Okay, लेकिन जब हम बात करेंगे परमुटेशन की, यानी जब आपका रिपीटेशन not allowed होगा, तो पहले वाले बॉक्स में कितनी चॉइस रहेगी आपकी 10, दूसरे में 9, अगले में 8 और 7 और 6, या फिर हम उसको लिख सकते हैं टेन पी फाइव। ओके, तो आप क्या करिए, 10 की पावर 5 में से टेन पी फाइव को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि आप जो टोटल है, टोटल में से अगर आप नॉन रिपीटेशन को माइनस कर देंगे, यहाँ पर एक भी लेटर रिपीट नहीं हो रहा, तो आपके क्या हो जाएंगे बाकी के, यानी एटलीस्ट वन रिपीटेशन वाला आपके सामने आ जाएगा। तो आप इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो आपने क्या करना है, टोटल लेटर्स में से आपने नॉन रिपीटेड को माइनस कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, the number of ways in which the team of 11 players can be selected from 22 players including 2 of them and excluding 4 of them is. देखिए बड़ा इजी सा क्वेश्चन है। आपने बताना है कि आपके पास 22 प्लेयर्स हैं, उसमें से आपको 11 प्लेयर की टीम बनानी है, जिसमें आपको 2 को तो क्या करना है, इंक्लूड करना है, और 4 को आपने क्या करना है, एक्सक्लूड करना है। अगर आप 2 को इसमें से आप इंक्लूड कर देंगे तो आपके पास कितने प्लेयर रह जाएंगे, 20, और साथ में आपकी प्लेस भी आपकी कितनी रह जाएंगी, 9, क्योंकि 2 का तो यहाँ पर रिजर्वेशन हो गया, ठीक है ना। तो आपको अब आपके पास कितने रह गए भाई, 20 प्लेयर, और आपने उसमें से 9 को सेलेक्ट करना है। लेकिन आपसे कह रहा है कि भाई 4 को एक्सक्लूड भी करना है, तो 4 को एक्सक्लूड करेंगे तो आपके टोटल प्लेयर्स कितने रह जाएंगे, 16, लेकिन प्लेस आपकी कितनी रहेगी, 9 ही रहेगी। ओके, तो आप चीज़ को ध्यान में रखिए, जब हम इंक्लूड करते हैं और जब एक्सक्लूड करते हैं, तो जब इंक्लूड करते हैं तो प्लेयर तो कम हुए ही, साथ में प्लेस भी कम हुई, तो इसके टोटल वे आपके कितने हो जाएंगे, सिक्सटीन सी नाइन, because अब आपकी जो चॉइस है वो सिक्सटीन सी नाइन की है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, in a football championship 153 matches were played, every team played one matches with each other, the number of team participating in the championship is. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किए हैं कि आपके पास टोटल आपके अगर एन टीम्स हैं तो उनके आपस में खेलने के वे कितने होते हैं, एन सी टू। तो एन सी टू बराबर आपको कितना दे रखा है, वन फिफ्टी थ्री। ओके, ये जस्ट उसी लाइक है कि आपके पास शेक, जैसे शेकिंग हैंड वाले क्वेश्चन होते हैं उसी तरीके से, ठीक है ना। आप इसको सॉल्व कर लीजिए, N minus one upon two is equal to one fifty three, तो हो जाएगा एन स्क्वायर माइनस एन बराबर हो जाएगा थ्री जीरो सिक्स। ओके, तो N square minus N three zero six बराबर होता है ज़ीरो। अब इसके दो फैक्टर आएंगे, आपका क्या हो जाएगा एटीन इंटू सेवनटीन, तो हो जाएगा N square minus eighteen N plus seventeen N minus three zero six बराबर ज़ीरो। तो एन माइनस एटीन और आपका हो जाएगा सेवनटीन कॉमन लेंगे तो बच जाएगा एन माइनस एटीन बराबर ज़ीरो। तो एन बराबर एक हो गया एटीन और एक हो गया माइनस सेवनटीन, माइनस सेवनटीन को तो ले नहीं सकते, तो एन बराबर eighteen is a right answer. Next question है दोस्तों, how many number between five thousand and ten thousand can be form using the digit one two three four five six seven eight nine, each digit appearing not more than once in each number. Okay, तो अब सबसे पहले आपके लिए इम्पोर्टेंट क्या है कि how many digit between five thousand and ten thousand, इसका मतलब ये है कि आपका जो भी नंबर रहेगा वो चार डिजिट का ही रहेगा, क्योंकि फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड के बीच चार डिजिट के नंबर होते हैं, तो आप इसको बॉक्स मेथड से आप सॉल्व कर सकते हैं। फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड की जब बात हो रही है तो फाइव थाउजेंड से बड़ा और टेन थाउजेंड से छोटा, यानी आपके पास पहले बॉक्स पे आपकी केवल, अ, पांच चॉइसें रहने वाली है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके पास कितनी चॉइस रहेंगी, आपकी फाइव सेवन एट नाइन, यानी आपकी चार चॉइसें आपकी पहले बॉक्स पे रहेंगी। ओके, और सॉरी मैंने यहाँ पर लगता है सिक्स में लिखना भूल गया हूँ, तो ज़रा इसको करेक्ट कर लेते हैं। तो क्योंकि one two three four five, इसके बाद क्या आना चाहिए सिक्स सेवन एट नाइन, तो यानी पहले बॉक्स पे आपकी कितनी चॉइस रहेंगी, पांच चॉइसें रहेंगी। ओके, अब आप देख सकते हैं कि अगले जब आपके पास पांच चॉइसें अगर पहले बॉक्स में हैं तो अगले जो बॉक्स हैं उनमें आपकी कितनी चॉइसें रहनी चाहिए। अब आप देख सकते हैं कि उनमें अगले में रहेगी एट, फिर इसके बाद हो जाएगी सेवन और इसके बाद हो जाएगी सिक्स। तो यानी इसको अब आप ये भी लिख सकते हैं कि अगले जो तीन, अ, बॉक्स हैं उसमें आपके तीन प्लेसेस को भरना है आठ नंबर से, तो एट पी थ्री हो जाएगा। तो फाइव इंटू कितना हो जाएगा एट पी थ्री। ओके, तो five into eight P three is a right answer. तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी और इसमें संबंधित जितने भी क्वेश्चन हैं परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के वो भी आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि अगली वीडियो में आपके लिए बेहतर कर सकूं।